So hello guys and welcome back to this channel. So guys, जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग जितने भी एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं एडिटिंग एडिटिंग के लिए, उसमें ऐसा कोई भी फंक्शन नहीं रहता है जिसमें हम लोग 10-15 फ़ोटोज़ से ज़्यादा ऐड कर सकें। ज़्यादा से ज़्यादा उसमें 10 फ़ोटो का ऑप्शन रहता है कि हम लोग 10 फ़ोटो को एक साथ collage कर पाएंगे। और जिन लोगों को collage का मतलब नहीं पता है उनको मैं बता देना चाहता हूँ कि collage मतलब बहुत सारे फ़ोटोज़ को एक फ़ोटो में एडजस्ट करना, ऐड करना। तो ऐसा कोई भी फंक्शन किसी भी एप्लीकेशन में नहीं रहता है, किसी भी एडिटिंग एप्लीकेशन में, चाहे वो पिक्सआर्ट ही क्यों ना हो, उसमें भी नहीं रहता है कि हम लोग बहुत सारे फ़ोटोज़ को एक साथ ऐड कर पाएँ। उसमें भी सिर्फ हम लोग नाइन फ़ोटोज़ को ही ऐड कर पाएंगे। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में जिसकी मदद से आप काफ़ी सारे फ़ोटोज़ को जितना चाहें उतना आप फ़ोटोज़ को एक साथ ऐड कर पाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। और अभी तक आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ गाइज मुझे Instagram पे भी फॉलो कर लीजिए। मेरा आईडी है वन डॉट Technical Hero और आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए गाइज आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो गाइस, इसके लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। उस एप्लीकेशन का नाम है जेंडर। जी हाँ गाइस, वो वाला जेंडर नहीं, यहाँ पे कुछ इसका जो मीनिंग है, एप्लीकेशन का जो स्पेलिंग है वो कुछ अलग है। इसका नाम है जी ए एन डी आर। इसको आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेने के बाद आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करते ही ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा और आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको इस चीज़ को, यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, तो यहाँ से आपको कट कर देना है और फिर यहाँ से इस परमिशन को अलाउ कर देना है। फिर उसके बाद यहाँ से आपको कट कर देना है और यहाँ पे हमारा जो गैलरी है वो ओपन हो जाएगा और इस पे हमको सिंपली यहाँ से फ़ोटोज़ को ऐड कर लेना है। सिंपली आप उस पर क्लिक कर देंगे तो ये ऐड होते जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो। तो मैं कोई भी रैंडम फ़ोटोज़ को यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ, लेकिन पंद्रह से ज़्यादा कि आप लोग को थोड़ा सा पता चल जाए। सो गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं अभी मैंने थर्टी टू Photos को यहाँ पे ऐड कर लिया है और ऐसा कोई भी एप्लीकेशन में नहीं होता है, सिर्फ इसी एप्लीकेशन में हम लोग इतने सारे Photos को ऐड कर सकते हैं। तो उसके बाद हमें सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है और नेक्स्ट कर देने के बाद हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे हम इसके लेआउट को भी चेंज कर सकते हैं, मतलब ये सिंपल जो एडजस्ट यहाँ पे है इसको हमें और और भी अलग तरीके से एडिट कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे ग्रिड का ऑप्शन है, अगर ग्रिड पे हम लोग क्लिक करते हैं तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा पैरेलल सा। और यहाँ पे एक ब्रिक का ऑप्शन है तो इसमें भी अलग तरीके से यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा ऑटोमेटिक। तो मैं यहाँ पे इसको ग्रिड पे ही कर देता हूँ, देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है।
फिर उसके बाद यहाँ पे आपको टिक करके ऑप्शन आ जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर इसके बाद यहाँ पे रेशियो का ऑप्शन आ जाएगा, आप कितने रेशियो में इसको ऐड रखना मतलब रखना चाहते हैं। अगर फेसबुक के लिए, Instagram स्टोरी के लिए, आप जो चाहें वहाँ से यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक ऐड कर देता हूँ, मान लीजिए इसमें मैं इस चीज़ पर ऐड कर लेता हूँ यहाँ पे सिक्सटीन रेशियो नाइन, और यहाँ से आपको टिक कर देना है। टिक कर देने के बाद यहाँ पे बॉर्डर का ऑप्शन आ जाएगा, आप यहाँ से बॉर्डर भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा मतलब ये बॉर्डर में भी हो जाएगा इसके, और यहाँ पे कलर का भी ऑप्शन है तो आप उसके कलर को भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बढ़ा के आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इसके बॉर्डर को भी बढ़ा सकते हैं। फिर यहाँ पे टिक कर देना है, और यहाँ पे अगर आप चाहें तो यहाँ से टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद वाला जो ऑप्शन है रेंडमाइज, यहाँ से आप ऑटो जिधर तिधर जो फोटो है वो अलग-अलग तरह ऐड हो जाएगा, तो आप ऐसे कर सकते हैं। और उसके करने के बाद आपको ऊपर सेव का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ से आप सिंपली सेव पे क्लिक करके इस फोटो को अपने गैलरी में सेव कर सकते हैं। तो आपको सेव करने के लिए सेव पे क्लिक करना है, ऊपर एक लाइन जो है वो जाएगा पूरा, और ये फ़ोटो जो है हमारा सेव हो गया। तो यहाँ से हमें सिंपली डन कर देना है, और डन कर देने के बाद अब मैं आपको गैलरी से दिखाता हूँ इस फ़ोटो को कि ये फ़ोटो सेव हुआ है कि नहीं। सो गाइस, आप देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोटो जो है वो पूरी तरह से ऐड हो गया और काफ़ी ज़्यादा ही अच्छी क्वालिटी में यहाँ पे फ़ोटो भी सेव होता है, और जैसा कि आप देख सकते हैं। सो गाइस, इस तर, इस तरीके से इस एप्लीकेशन की मदद से आप आसानी से फ़ोटोज़ को ऐड कर पाओगे और फोटो को collage कर पाओगे। सो गाइस, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। Thanks for watching this video.